हेलो गाइस, तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं कहानी का आज का एपिसोड। अगले दिन जयपुर में आर्यन महल में भैरवी के रूम में खिड़की से बाहर उगते हुए सूरज को देख रहा था। आज आर्यन को लग रहा था जैसे उसने पूरे ढाई साल के बाद सूर्योदय होते हुए देखा था, क्योंकि भैरवी के जाने के बाद आर्यन के लिए दिन और रात कोई मायने नहीं रखती थी। आर्यन किसी जिंदा लाश की तरह जी रहा था, उसे दिन या रात से फर्क नहीं पड़ता था। आर्यन पर भैरवी के अरमान से कहे आखिरी वादे को पूरा करना चाहता था। गरीब बेसहारा लड़कियों की तस्करी रोककर आर्यन का यह मोटिव था कि वह जितने हो सके उतने लड़के लड़कियों को बचा सके और ड्रग डीलिंग जैसे कई कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करक भारत के युवा लड़के लड़कियों की जिंदगी बचा सके। इसी वजह से पिछले ढाई साल से अरमान और आर्यन भैरवी फाउंडेशन को हर एक कंट्री में इस्टेब्लिश्ड करने में लगे हुए थे। इसी मोटिव के पूरा करने की वजह से ही सही आर्यन जिंदगी जी रहा था, पर फिर भी वो किसी पुतले से कम नहीं था। पर जब से आर्यन ने जब से शाकाल के मुंह से यह सुना था कि भैरवी जिंदा है, तब से आर्यन की धड़कन लगातार जोर जोर से धड़क रही थी। आर्यन ने अपने दिल पर हाथ रखा और कहा, बस एक दिन और जान, उसके बाद आपके आर्यन आपको उस नर्क से वापस अपने पास ले आएंगे। इतना कहकर आर्यन ने अपनी आंखें कसकर बंद करके आर्यन की आंखों के सामने भैरवी का मासूम और खूबसूरत चेहरा गया। आर्यन अपनी आंखें कसकर बंद करके भैरवी के ख्यालों में खोया हुआ था। तभी उसका मोबाइल रिंग हुआ। उसने कॉल पर फश हो रहे नाम को देखा और ये देखकर आर्यन के बेस पर एक गहरी मुस्कान छा गई। आर्यन ने कॉल किया, उधर से किसी ने कुछ नहीं कहा। दोनों तरफ से कॉल पर सन्नाटा छाया हुआ था। आखिर में आर्यन ने ही अपनी चुप्पी तोड़ते हुए कहा, अगर फोन किया है तो ये भी बता दो कि क्यों किया है, वरना मुझे बहुत काम है, मैं रखता हूँ। इतना कहकर आर्यन ने कॉल कट करने का नाटक किया। उधर से किसी बच्चे के गुस्से से भरी आवाज़ सुनाई दी। यह कोई और नहीं अरमान था। अरमान ने गुस्से से कहा, आपने मुझे बताया क्यों नहीं? मैंने आपसे कहा था ना कि अगर बात कंफर्म हो जाए तो आप सबसे पहले मुझे बताएंगे। अरमान की गुस्से से भरी आवाज़ सुनकर आर्यन ने खुद को सीरियस में उसके साथ जवाब देने के लिए तैयार किया, क्योंकि आर्यन जानता था कि अरमान को अगर रीजन नहीं मिला तो अरमान उसे छोड़ेगा नहीं, क्योंकि पिछले ढाई सालों से जितना आर्यन तड़पा था उससे कहीं ज़्यादा अरमान तड़पा था, क्योंकि अरमान और आर्यन में बहुत ज़्यादा अंतर था। भले ही अरमान सबको दिखाने के लिए एक बड़े इंसान की तरह बिहेव करता हूँ, पर आखिर में उसका दिल एक दस साल के छोटे से बच्चे का ही था।
उसने आठ साल की उम्र में ही अपनी बुआ को खो दिया था, जो कि उसके ज़िंदगी का इकलौता ऐसा सहारा थी जो उसे जीना सिखा रही थी और जब अरमान उसकी वजह से खुलकर ज़िंदगी जीना सीख रहा था तब किस्मत को कुछ और ही मंजूर था, जिस वजह से भैरवी उनसे दूर हो गई। आर्यन ने एक गहरी सांस लेकर फ़ोन पर कहा, देखो, मुझे कल ही यह बात पर इतना ज़्यादा एक्साइटेड था कि मेरे दिमाग से ही तुम्हें बताने का ख्याल निकल गया, पर तुम चिंता मत करो, मैं किसी भी हाल में उसे वापस हमारे पास लेकर ही आऊँगा। उधर से अरमान का जवाब आया, आपके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, मुझे वह सही सलामत अगले दो दिन के अंदर अंदर राठौड़ मेंशन में चाहिए, मैं अपनी बुआ को और एक दिन भी उस नर्क में नहीं रहने दे सकता और अगर आपसे नहीं हो रहा है तो मुझे बता दीजिए। अरमान राठौड़ में इतनी ताकत है कि वह अपनी बुआ को सही सलामत उस निरंजन राणा की कैद से छुड़ा सके। अरमान की बात सुनकर आर्यन ने कहा, अरे मेरे बाप, मुझे पता है तुम्हारे पास मुझसे कहीं ज़्यादा पावर्स है, पर आर्यन मल्होत्रा भी कोई छोटा मोटा इंसान नहीं है तो तुम ये टेंशन मुझ पर छोड़ दो। मैंने अपने आदमियों से पता लगाने के लिए कह दिया है कि जयपुर से बाहर ऐसी कौन सी सारी जगह है जहाँ पर निरंजन राणा भैरवी को रख सकता है और मेरे पास उन सभी जगहों की लिस्ट आ चुकी है, पर मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कुछ तो हमारी आँखों से छूट रहा है। अरमान, क्या तुम निरंजन राणा का लैपटॉप हैक करके मुझे पिछले एक हफ्ते पहले की उसकी एक्टिविटीज़ के बारे में बता सकते हो? अरमान ने कहा, ओके, फाइव मिनट्स। इतना कहकर अरमान ने फ़ोन लाउड स्पीकर पर रख दिया और अपना लैपटॉप निकालकर उस पर कुछ करने लगा। करीब दो मिनट बाद ही अरमान के लैपटॉप स्क्रीन पर निरंजन राणा की पिछले एक हफ़्ते की सारी एक्टिविटीज़ शो हो रही थी। पिछले एक हफ़्ते से निरंजन राणा सबसे ज़्यादा किसी रहीम नाम के इंसान के साथ कांटेक्ट में था और यह इंसान जब भी निरंजन राणा से बात करता था, इसकी लोकेशन अजमेर या फिर भानगढ़ फोर्ट में ही शो हो रही थी। अरमान ने एक स्माइल के साथ लैपटॉप पर कुछ टाइप किया और फिर मोबाइल पर आर्यन से कहा, बुआ भानगढ़ फोर्ट में है। अरमान की बात सुनकर आर्यन ने कहा, तुम इतने यकीन से कैसे कह सकते हो अरमान? अरमान ने कहा, मैंने निरंजन राणा की पिछले एक हफ़्ते की एक्टिविटीज़ चेक की है। निरंजन राणा की एक्टिविटीज़ ज़्यादातर अजमेर या फिर भानगढ़ फोर्ट के आसपास ही शो हो रही थी और मैंने जब पूरी तरह से डिटेल निकाली तब मुझे पता चला कि अजमेर सिर्फ़ एक ऑप्शन था। असल में बुआ भानगढ़ फोर्ट में है, क्योंकि निरंजन राणा ने जब अपने आदमियों से फ़ोन पर बात की तब उसके आदमियों ने अपने मोबाइल जीपीएस लोकेशन बंद नहीं की थी। उनकी लोकेशन पिछले एक हफ़्ते से दिन में आधा टाइम भानगढ़ फोर्ट पर शो हो रही है। I am ninety percent that बुआ is there.
आर्यन की बात सुनकर आर्यन ने कहा, और बाकी के 10 प्रतिशत अरमान अरमान ने कहा 10 प्रतिशत चांसेस है कि बुआ अजमेर में हो सकती। आर्यन में एक गहरी सांस लेकर हम कोई रिस्क नहीं ले सकते अरमान, और अगर 90 प्रतिशत चांस भानगढ़ फोर्ट के है तो हम पहले वहाँ पर ही वह भैरवी को ढूंढ लेंगे। अरमान ने आर्यन से कहा, और उन्हें कुछ नहीं होना चाहिए वरना मैं आपको जिंदा नहीं छोड़ूंगा। अरमान ने ये सब बेहद सीरियस लहजे में कहा था। आर्यन भी यह बात अच्छे से जानता था अरमान ऐसा कर भी सकता है। आर्यन ने अरमान से कहा, टीम अल्फा और टीम ड्रैगन कब तक जयपुर पहुंच रही है? अरमान ने अपने फोन पर कुछ देखते हुए कहा, वह लोग इस टाइम महल के बाहर पहुंच चुके हैं। आर्यन ने खिड़की से देखा तो सच में अभी अभी टीम ड्रैगन और अल्फा महल के बाहर खड़ी थी कि ये देखकर आर्यन के फेस पर एक स्माइल आगे। आर्यन ने अरमान से कहा, तुम चिंता मत करो, कल सुबह तक हम लोग भैरवी को ढूंढने के लिए भानगढ़ फोर्ट निकल जाएंगे एंड आई प्रॉमिस मैं भैरवी को कुछ नहीं होने दूंगा, चाहे उसके लिए मुझे अपनी जान भी करना देनी पड़े। आर्यन की बात सुनकर अरमान ने कठोर लेजी में कहा, मुझे आप दोनों मेरे सामने सही सलामत जिंदा चाहिए, इज दैट क्लियर? अरमान की बात पर आर्यन ने मुस्कुराते हुए कहा, अरमान तुम सीधे सीधे क्यों नहीं कहते कि तुम्हें मेरी चिंता है? अरमान ने आर्यन की बात पर कहा, ज़्यादा बोलने वाले लोग मुझे पसंद नहीं, और रही बात आपकी चिंता की तो वह मुझे है। ठीक है, अब अपनी बकवास बंद कीजिए और बुआ को ढूंढने के प्लान पर का ध्यान दीजिए, कोई गड़बड़ नहीं चाहिए। आर्यन ने अरमान से कहा, तुम चिंता मत करो, इस बार मैं कुछ गड़बड़ नहीं होने दूंगा। हम एक बार जरूर बेवकूफ़ बन गए थे कि हमारी भैरवी हमारे बीच नहीं रही, पर इस बार मैं उस निरंजन राणा को बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। आखिर उसकी वजह से हम पिछले ढाई साल से हमारी भैरवी को मरा हुआ मान रहे थे, पर अब जब हमें पता चल चुका है कि भैरवी जिंदा है तो मैं अपना प्लान पूरी तरह से तैयार कर कर ही भानगढ़ फोर्ट पर भैरवी को ढूंढने जाऊंगा, और मेरा प्रॉमिस है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हारी बुआ को सही सलामत ढूंढ कर तुम्हारे पास लाऊंगा। आर्यन की बात सुनकर अरमान ने कहा, ठीक है, आप अपना प्लान बना लीजिए, क्योंकि मेरी बुआ एक और ज़्यादा दिन उस नर्क में नहीं रहनी चाहिए। इतना कहकर अरमान ने फ़ोन कट कर दिया। फोन रखने के बाद अरमान बेड पर पीठ के बल लेट गया और अपने आंखें बंद करके अरमान के दिमाग में बार बार यही सवाल चल रहा था कि जब भैरवी ने उसके सामने अपनी आखिरी सांसें ली थी तो फिर भैरवी जिंदा कैसे हैं। अरमान को बार बार यही सवाल परेशान कर रहा था, पर इस सवाल का जवाब निरंजन राणा के अलावा कोई नहीं दे सकता था। इस वजह से अरमान ने सब कुछ आर्यन के ऊपर छोड़ दिया।
आज का पूरा दिन आर्यन ने मिलकर टीम ड्रैगन और टीम अल्फा के साथ भानगढ़ फोर्ट पर भैरवी को ढूँढने का प्लान पूरी तरह से बना लिया था। आखिर में पूरा प्लान बनने के बाद आर्यन ने एक सेटिस्फैक्शन भरी मुस्कान के साथ कहा, अब चाहे कुछ भी हो जाए निरंजन राणा, मैं तुझे छोड़ूँगा नहीं। आखिर तेरी वजह से मेरी जान इतने सालों से मुझसे दूर है और मुझे ये भी नहीं पता था कि वह ज़िंदा भी है। पता नहीं तू नहीं मेरी जान को किस हाल में रखा होगा। बस एक बार मेरी जान मिल जाए फिर मैं तुझे जान से मारने में एक पल की भी देरी नहीं लगाऊँगा। आज की रात सबकी आँखों आँखों में ही कटी। अरमान बस बार बार यही सोच रहा था कि क्या सच में भैरव ज़िंदा है और आर्यन कल अपनी जान को छुड़ाने के ख्याल से ही रात भर नहीं सो पाया था। अगला दिन रविवार का दिन था, इसलिए किसी को स्कूल नहीं जाना था। सब लोग घर पर ही पढ़ाई करने वाले थे। अरमान अपने रूम में लैपटॉप पर निरंजन राणा की करंट लोकेशन ट्रैक करने में लगा हुआ था, क्योंकि अरमान बिल्कुल भी कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था। एक बार उसने अपने बुआ को खो दिया था, पर किस्मत में शायद उसकी बुआ का जीना लिखा था, इस वजह से उसकी बुआ ज़िंदा थी। अरमान इस बार चाहे कुछ भी हो जाए अपनी बुआ को कुछ भी नहीं होने देना चाहता था। इसीलिए जब आर्यन टीम ड्रैगन और टीम अल्फा के साथ भानगढ़ फोर्ट पर भैरवी को ढूँढने जाएगा, तब अरमान निरंजन राणा और उसके कुछ इम्पोर्टेंट आदमियों की लोकेशन ट्रैक करना चाहता था, ताकि वह वक्त वक्त पर आर्यन को उनके बारे में सब कुछ बता सके। इस वक्त निरंजन राणा की लोकेशन अजमेर में दिखा रही थी। अरमान को ये समझ नहीं आ रहा था कि अगर भैरवी भानगढ़ फोर्ट में है तो निरंजन राणा अजमेर में क्यों जाता है। बार बार अरमान को कहीं ना कहीं इस सब में कुछ अजीब लग रहा था, पर क्या अजीब है यह अरमान को भी नहीं पता था। उधर आर्यन टीम ड्रैगन और टीम अल्फा के साथ भानगढ़ फोर्ट के बाहर खड़ा था। उस फोर्ट को देखते हुए आर्यन ने खुद सही कहा, पता नहीं मेरी जान ये कहाँ होगी। सब अपने एक्शन मोड में आ चुके थे। टीम ड्रैगन अपने ड्रेस कोड में थी और टीम अल्फा अपने ड्रेस कोड में। आर्यन के साथ उसके कुछ पर्सनल सेक्रेटरी जो कि उसके बॉडीगार्ड्स भी थे उसी के साथ थे। आर्यन ने बुलेट प्रूफ जैकेट पहना हुआ था और आर्यन का फेस पूरी तरह से ब्लॉक मस से कवर था। आर्यन ग्रुप बनाए थे। एक ग्रुप में अल्फा के आधे मेंबर, दूसरे ग्रुप में टीम के आधे मेंबर, तीसरे ग्रुप में आर्यन, आर्यन के बॉडीगार्ड्स, टीम अल्फा के आधे मेंबर और टीम के आधे मेंबर्स। उन सभी ने अपने कानों में ब्लूटूथ डिवाइस लगाया हुआ था ताकि वह सब एक दूसरे के कांटेक्ट में रह सके। किले के उत्तरी हिस्से में टीम अल्फा भैरवी को ढूँढने के लिए गए।
किले के दक्षिणी हिस्से में ड्रैगन ढूँढने के लिए गई और आर्यन किले के बीच वाले हिस्से में अपने साथियों के साथ ढूँढने के लिए गया। करीब दो घंटे तक पूरा किला छन मारने के बाद उन लोगों को वहाँ पर किसी के होने का कोई सुराग नहीं मिला। आखिर में आर्यन ने अपने ब्लूटूथ कनेक्टर से टीम अल्फ को कुछ मिला ये पूछा। टीम अल्फा के हेड ने कहा, नहीं, सब यहाँ पर ऐसा लग ही नहीं रहा होगा। फिर आर्यन ने टीम ड्रैगन के हेड से पूछा कि तुम लोगों को कुछ मिला? उसका जवाब भी सेम था। आर्यन ने गुस्से में दांत पीसते हुए कहा तो आखिर ये लोग हैं कहाँ? इतना कहकर आर्यन ने गुस्से से अपना पाँव पटका। इस वक्त आर्यन किले के बीच के हिस्से में मौजूद था। आर्यन ने पैर पटकते ही उसे कुछ अजीब महसूस हुआ। आर्यन नीचे झुका और उसने हाथों से जमीन को टैप करके करके देखा। आर्यन को महसूस हुआ कि किले के अंदर शायद कुछ सीक्रेट दरवाजे होंगे। आर्यन ने जल्दी से टीम अल्फा के मेंबर्स और टीम ड्रैगन के मेंबर्स को किले के बीच के वाले हिस्से में आने को कहा। कुछ ही देर बाद आर्यन के सारे आदमी जो करीब सौ के आसपास थे, सभी लोग वहाँ पर मौजूद थे। आर्यन ने जल्दी से पूरी जगह को छान मारकर नीचे जाने का दरवाजा ढूँढने के लिए कहा। सभी लोग दरवाजा ढूँढने में लग गए पर किसी को कुछ दरवाजा नहीं मिल रहा था। आखिर में आर्यन ने इरिटेट होकर किले के दीवार पर एक जगह हाथ मारा। उस जगह हाथ मारते हैं वहां पर बनी हुई दीवार अचानक साइड हट गई। ये देखकर सब लोग जाग गए। उस दीवार के साइड हटते ही वहां से उन्हें नीचे जाने के लिए सीढ़ियां दिखाई दी। सीढ़ियां देखने के बाद आर्यन के सभी साथी और आर्यन जल्दी से नीचे की ओर जाने लगे। नीचे अंधेरा ही अंधेरा था। ऐसा लग रहा था जैसे नीचे गई जहरीले जानवर भी हो सकते हैं, जैसे सांप बिच्छू। पर इस वक्त उन सब के लिए भैरवी को ढूंढना सबसे इम्पोर्टेंट था। टीम अल्फा का लीडर जिसका नाम जोसेफ था, उसने आर्यन से कहा, हमें यहाँ पर पहले आधे लोगों को जाना चाहिए क्योंकि अगर कोई खतरा हुआ तो बाकी के आधे हम बाद में हेल्प के लिए आ सकते हैं। टीम अल्फा के लीडर जोसेफ का सुझाव सबको सही लगा। आर्यन ने टीम ड्रैगन को ऊपर ही रुकने के लिए कहा और वह टीम अल्फा के साथ उस सीढ़ियों से अंदर चला गया। जैसे जैसे वह सब लोग अंदर जा रहे थे उन्हें और ज्यादा अंधेरा ही दिख रहा था। वह पर लग ही नहीं रहा था कि जैसे कोई वहां पर रहता। वह लोग अभी नीचे उतरे ही थे कि इतने में ही उन्हें किसी के चिल्लाने की आवाज है। यह आवाज सुनकर सभी लोग उस आवाज की दिशा में भागी। जैसे जैसे वो लोग अंदर जा रहे थे वैसे वैसे अंधेरा हटकर रोशनी दिखाई दे रही थी। आखिर में वह अंडरग्राउंड में बने एक कमरे में आ गए। उस कमरे में चारों ओर दीवारों का कलर काला कलर था।
और उस कमरे में पूरी तरह से अंधेरा था, किसी को कुछ नहीं देख सकता था, पर वहां से किसी के चिल्लाने की आवाज आ रही थी। टीम अल्फा के सभी लोगों ने अपने हाथ में पकड़े टॉर्च की लाइट से उस पूरे रूम को जगमगाता कर दिया। तभी उस रूम में से किसी के चिल्लाने की आवाज आ रही थी। उन्होंने उस दिशा में अपने लाइट्स को किया। वहां पर एक लड़की बहुत ज्यादा बुरे हालत में घुटनों के बल बैठ कर रही थी। अचानक इतनी ज्यादा रोशनी पड़ने की वजह से उसने अपने चेहरे पर दोनों हाथ रखकर चेहरे को ढका हुआ था। उस लड़की को देखकर आर्यन की धड़कनों की रफ्तार से चलने लगी। आज उसने अपनी जान को पूरे तीन साल बाद देखा था। आर्यन को पता भी नहीं चला कि कब उसके आंखों से आंसू बहकर उसके गालों पर लुढ़कने लगे। आर्यन के कदम वही ठिठक गए। आर्यन आगे बढ़ना चाहता था पर उसके पैर साथ नहीं दे रहे थे। टीम अल्फा के मेंबर्स और आर्यन के बॉडीगार्ड्स ने आज जिंदगी में आर्यन की ऐसी हालत पहली बार देखी थी। तभी आर्यन का पर्सनल बॉडीगार्ड, जो कि उसके साथ पिछले दस सालों से था, वह आगे आया और उसने आर्यन को कंधों से पकड़कर का सर उसके बुलाने पर आर्यन को होश आया और आर्यन ने उसे धक्का दिया और दौड़कर उस लड़की के पास गया। उस लड़की ने जैसे ही किसी को खुद की करीब महसूस किया, उसने अपनी आंखों से हाथों को हटा दिया। जैसे ही उसने अपने आगे खड़े इंसान को देखा, वह लड़की डर के मारे जोर जोर से चिल्लाने लगी, प्लीज हमें मत मारो, प्लीज हमें मत मारो, हमें जाने दो, हमें हमारे अरमान के पास जाना है, हमें जाने दो, हमें आर्यन के पास जाना है, हमें जाने दोनों लोग हमारा इंतजार कर रहे हैं, हमें जाने दो, प्लीज हमें मत मारो, मत मारो। वह लगातार चिल्लाए जा रहे थे। ये कोई और नहीं, हमारी भैरवी थी। भैरवी की हालत काफी खराब थी। जो भैरवी पहले किसी प्रिंसेस की तरह दिखती थी, अब उसे देखकर यह कह पाना मुश्किल था कि यह वही है। उसकी हालत ऐसी हो गई थी, ऐसा लग रहा था जैसे उसने महीनों से यही कपड़े पहनकर रखे हो। उसके बाल भी पूरी तरह से बिखरे हुए थे। चेहरे पर जो हमेशा नूर रहता था, आज उस चेहरे पर उदासी छाई हुई थी। भैरवी को ऐसे चिल्लाता देख आर्यन आगे बढ़ा और उसने भैरवी को कसकर गले लगा लिया। भैरवी ने उसे धक्का दिया पर आर्यन ने उसे कसकर पकड़ के रखा था। इस वक्त दोनों की आंखों से आंसू झरझर बह रहे थे। आज तीन साल बाद अपनी जान को अपने गले से लगाकर आर्यन को जो सुकून मिल रहा था वह पिछले तीन सालों में उसे कहीं नहीं मिला।
काफ़ी देर तक भैरवी उसके गले लगकर चिल्लाती रहेगी, उसे छोड़ दे, पर आर्यन ने भैरवी को नहीं छोड़ा। आखिर में भैरवी चिल्लाते चिल्लाते अचानक से आर्यन के कंधे पर सर रखकर लुढ़क गई। अचानक से भैरवी को ऐसे बेहोश होता देख आर्यन बहुत ज़्यादा घबरा गया। आर्यन चिल्ला चिल्ला कर भैरवी को उठाने की कोशिश कर रहा था। आर्यन उसके गालों को थपथपाकर कर कह रहा था, जान उठो उठो, आपकी आर्यन आ गए हैं, जानू प्लीज़ ऐसे मत डराओ, पहले ही हम आपको खोने के डर महसूस कर सकते हैं, अब और हिम्मत नहीं है जान। तो आखिर अचानक से क्या हुआ भैरवी को और कल मैं लिपाने वाली हूँ, आप लोग इसके लिए प्रिपेयर रही है क्योंकि उसके बाद बहुत कुछ बदलने वाला है। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं कहानी का आज का एपिसोड। पिछले एपिसोड में आपने पढ़ा था कि आर्यन ने भैरवी को ढूंढ लिया था और भैरवी बेहोश हो गई थी। अब आगे भैरवी के ऐसे अचानक से बेहोश होने के कारण आर्यन बहुत ज़्यादा घबरा गया था। घबराहट के मारे आर्यन पैनिक करने लगा था। आखिर उसको पूरे ढाई साल के बाद पता चला था कि उसकी जान जिंदा है और ऐसे अचानक अपनी जान को इस तरह अपने हाथों में बेजान होकर गिरता देख आर्यन का दिल एक पल के लिए धड़कना ही भूल गया था। आर्यन पैनिक करते हुए भैरवी के गालों को थपथपा रहा था, पर भैरवी कोई रिस्पांस नहीं दे रही थी। आर्यन को इस तरह पैनिक करता देख आर्यन के हेड बॉडीगार्ड शेरा आगे आ गया और उसने आर्यन की पीठ पर हाथ रखते हुए कहा, बॉस हमें मैडम को पहले हॉस्पिटल लेकर जाना होगा। शेरा के बात सुनकर आर्यन को होश आया और आर्यन ने चिल्लाकर कहा, जल्दी से गाड़ी रेडी करो। इतना कहकर आर्यन ने भैरवी को अपनी गोद में उठाया, पर तभी उसे महसूस हुआ भैरवी के पाँव लोहे की जंजीर से बंधे हुए हैं। ये देखकर आर्यन को इतना तेज गुस्सा आया कि उसका दिल कर रहा था कि जिसने भी ये किया है उसको अभी जिंदा गाड़ दे, पर फिलहाल उसके लिए भैरवी को हॉस्पिटल ले जाना सबसे जरूरी था। आर्यन ने बॉडीगार्ड्स को इशारा किया। उन बॉडीगार्ड्स ने जल्दी से उस लोहे की जंजीर पर दो तीन बार फायर किया। दो तीन बार फायर होने की वजह से वह जंजीर टूट गई, पर जंजीर का टुकड़ा अभी भी भैरवी के पैरों पर था। पर अभी उनका यहाँ पर रुकना ठीक नहीं था, इसीलिए आर्यन ने भैरवी को गोद में उठाया और भानगढ़ फोर्ट से बाहर की ओर निकलने लगा। सभी लोग बाहर की ओर निकलने लगे। अभी वह सीक्रेट रूम से बाहर निकलकर किले के बाहर ही जा रहे थे कि तभी उन्हें कुछ कदमों की आहट उनकी तरफ आती हुई सुनाई दी। कदमों की आहट सुनकर टीम अल्फा और टीम ड्रैगन सतर्क होकर एक्शन मोड में खड़े थे।
आर्यन ने उन्हें पहले ही कह दिया था कि जो कोई भी सामने आए उसे जान से मारने के लिए सोचने की ज़रूरत नहीं है और टीम अल्फ़ा और टीम ड्रैगन इस काम में माहिर थे तभी कदमों की आहट और ज़्यादा तेज हो गई। आर्यन को किसी से कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। आर्यन ने अपने बॉडीगार्ड्स को इशारा किया। सारे बॉडीगार्ड्स आर्यन और भैरवी को कवर किए हुए थे। आर्यन लगातार भैरवी के गालों को थपथपाकर घबराते हुए बाहर की ओर बढ़ रहा था। तभी उन्हें उनके और करीब 20 से 30 इकट्ठे आदमी आते हुए दिखाई दिए। उन लोगों ने जैसे ही भैरवी को आर्यन की गोद में देखा, वह सब चिल्लाकर कहने लगे, कौन है ये? पकड़ो इसे, अगर यह इस लड़की को लेकर गया तो बॉस हमें छोड़ेंगे नहीं। उस गुंडे की बात सुनकर दूसरे उसके साथी ने कहा, अरे भाई जल्दी चलो वरना वह हमारा जल्लाद बॉस हमें ज़िंदा काटते का। उसके बाद पर सभी आदमियों ने हाँ में हाँ मिला या और दौड़ते हुए भैरवी और आर्यन की तरफ़ आ गए। इससे पहले कि वह सब उन लोगों के पास पहुँच पाते, टीम ड्रैगन और टीम अल्फ़ा के सभी मेंबर्स ने एक साथ फायर किया और अगले दो मिनट में वह पूरे आदमी ज़मीन पर गिरे पड़े थे। टीम अल्फ़ा और टीम ड्रैगन के किसी भी मेंबर को एक खरोच भी नहीं आई थी। आर्यन ने जल्दी से अपने बॉडीगार्ड से कहा, इन सभी को जल्दी से जंगल में फिकवा दो ताकि भूखे जंगली जानवरों का पेट भर सके और अगर इनमें से कोई ज़िंदा बचा हो तो उसे लेकर अड्डे पर पहुँच जाओ। इतना कहकर आर्यन तेज कदमों से भैरवी को गोद में लेकर बाहर की ओर जाने लगा। भानगढ़ फोर्ट से बाहर निकलकर आर्यन सीधा अपनी कार में भैरवी को लेकर बैठ गया। ड्राइवर ने कार स्टार्ट कर दी और कार हॉस्पिटल की ओर चल दी। आर्यन के दिल की धड़कन है इस वक्त काफ़ी ज़्यादा तेज थी। उसकी नज़रें एक तक अपनी गोद में बेजान सी लेटी भैरवी पर थी। भैरवी को देखकर फिर से उसकी आँख में आँसू आ गए। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि उसकी जान जो दिन भर शरारतें करती इधर उधर भटकती रहती थी, जो दिन भर उसे परेशान करने के नए नए बहाने खोजती थी, जो उसकी एक आवाज़ से उस पहचान लेती थी, आज जब आर्यन उसके गले लगा हुआ था तब वह आर्यन को खुद से दूर कर कर उसका नाम चिल्लाए जा रहे थी। आर्यन ने झुककर भैरवी के माथे पर किस किया और अपने सीने से भैरवी का सर लगाकर कहा, चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए जान, इस बार हम आपको खुद से दूर नहीं होने देंगे और जिसने भी आपकी यह हालत की है हम उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे, हम उसे मौत से बदतर सजा देंगे। जान, बस आप एक बार ठीक हो जाए, आप सोच भी नहीं सकती कि इन दो सालों में आपके बिना हम कैसे जिए हैं। हर पल सिर्फ़ यही ख्याल आता था कि काश अगर हम आपको छोड़कर लंदन नहीं गए होते तो आप शायद हमारे साथ सही सलामत हमारी बाहों में होती। दो दशमलव पाँच सालों में हमने आपकी हर एक शैतानी, हर एक मस्ती कितनी मिस की है जान, आप सोच भी नहीं सकती।
भैरवी आर्यन के सीने से लगी हुई थी और आर्यन उसे प्यार से तब तक आकर भैरवी और अपने पुराने दिनों की यादों में खोया हुआ था। उसे लग रहा था कि इस बार भी अगर उसकी जान को कुछ हो गया तो वह जी नहीं पाएगा। पिछली बार तो जैसे तैसे भैरवी की आखिरी इच्छा समझकर पूरा करने के लिए वह जी रहा था, पर अब उससे यह नहीं होगा। ड्राइवर कार जयपुर के हॉस्पिटल की तरफ बढ़ा रहा था क्योंकि अभी वह भानगढ़ फोर्ट से निकले थे तो उन्हें जयपुर पहुंचने में देर लगने वाली थी, पर उनके पास दूसरा ऑप्शन नहीं था क्योंकि निरंजन राणा के आदमियों के डर की वजह से कि अगर उसे भनक लग गई तो वह कहीं भैरवी को कोई नुकसान ना पहुंचा दे, इसीलिए आर्यन ने यहाँ पर किसी चौपर पर का इंतजाम नहीं करवाया था। पर आर्यन को कहीं ना कहीं डर लग रहा था कि अगर उन्हें हॉस्पिटल पहुंचने में देर हो गई। आर्यन तो कुछ सोचने समझने की शक्ति में ही नहीं था कि तभी उसे कार के ऊपर कुछ फड़फड़ाने की आवाज़ सुनाई दी। थोड़ी ध्यान से सुनने के बाद आर्यन को यह एहसास हुआ कि यह किसी चौपर की आवाज़ है। आर्यन ने जल्दी से ड्राइवर को कार रोकने को कहा। ड्राइवर को भी वह आवाज़ सुनाई दी थी। ड्राइवर ने कार साइड में रोक दी। ड्राइवर के कार रोकते हैं आर्यन भैरवी को गोद में लेकर कार से बाहर निकला। अभी इस वक्त रास्ता पूरी तरह से सुनसान था, तभी वह चौपर धीरे से वहां पर उतरा। चौपर पर ज़्यादा बड़ा नहीं था, ये स्पेशली किसी भी ऐसी जगह जाने के लिए बनाया गया था जहां पर जगह कम हो, पर यह फिर भी वहां पर लैंड हो सके। ये चौपर किसी और ने नहीं, अरमान ने भेजा था। आर्यन जैसे ही उस चौपर की तरफ बढ़ा उसे उस चौपर में बैठा अरमान दिखाई दिया। अरमान के बगल में आहिल बैठा हुआ था। आर्यन ने इस वक्त उन दोनों से कोई सवाल नहीं किया और वह भैरवी को लेकर चौपड़ के अंदर बैठ गया। पायलट ने जल्दी से चौपर को उड़ाकर हॉस्पिटल की तरफ रवाना किया। वहीं अरमान एक तक किसी जिंदा लाश की तरह वह भैरवी को देख रहा था। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि उसकी बुआ जिसे वह मरा हुआ समझ रहा था वह उसकी आंखों के सामने जिंदा है। अरमान की आंखों से दो बूंद आंसू आहिल के हाथ पर गिर गए, क्योंकि अरमान को इस तरह देख आहिल ने अपने दोनों हाथों को अरमान के पैरों पर रखा हुआ था। आज पूरे ढाई साल बाद अरमान की आंखों से आंसू गिरे थे। पिछली बार जब भैरवी के मौत की खबर सबको मिली थी तब अरमान फूट फूट कर रोया था। तब से लेकर आज तक अरमान की आंखों से एक भी आंसू नहीं गिरा था। अरमान ने खुद के इमोशन को जैसे तैसे कंट्रोल किया और अपना हाथ भैरवी के चेहरे की ओर बढ़ाने लगा। उसे अभी भी यकीन नहीं हो रहा था कि सच में उसकी क्यूटीपाई बुआ जो हमेशा उसे परेशान करती थी वह जिंदा है।
अरमान को डर लग रहा था कि अगर उसने भैरवी को छुआ तो उसका ही है हसीन ख्वाब टूट जाएगा। जैसे तैसे अरमान ने अपना हाथ बढ़ाकर भैरवी को फेस को टच किया। उसे भैरवी का फेस जो पहले किसी रुई की तरह नाजुक हुआ करता था, आज वह एक सख्त फेस बन चुका था। ये देखकर अरमान की आंखों में गुस्सा उतर आया। वह भैरवी की हालत देखकर अंदाजा लगा सकता था कि निरंजन राणा ने भैरवी को कितना टॉर्चर किया होगा। अरमान का ऐसा रिएक्शन देखकर आर्यन अपनी भीगी पलकों के साथ अरमान को देख रहा था, क्योंकि इन ढाई सालों में अरमान और आर्यन वह दो लोग थे जिन्होंने एक दूसरे को संभाला था। भले ही वह दोनों एक दूसरे से सीधे मुंह बात भी ना करते हो, पर उनके इसी एटीट्यूड और टशन में वह एक दूसरे की फिक्र करते थे ताकि दूसरे को ऐसा लगे कि वह बस अपने काम के लिए उनकी फिक्र कर रहा है, पर असल में दोनों ये बात जानते थे कि उन दोनों को ही एक दूसरे की फिक्र है। करीब आधे घंटे के बाद उनका चौपर जयपुर के सबसे बड़े हॉस्पिटल के ऊपर लैंड हुआ। चौपर के अंदर बैठे किसी लोगों ने एक दूसरे से कोई बात नहीं की थी, क्योंकि इस वक्त उनका माइंड एक जगह पर स्टेबल नहीं था। आर्यन भैरवी को गोद में लेकर सीधा हॉस्पिटल के अंदर भागा। आर्यन के पीछे भी आहिल और अरमान भी हॉस्पिटल के अंदर आने लगे। अरमान और आहिल बिल्कुल शांत तरीके से बिहेव कर रहे थे। कोई उन्हें देखकर यह नहीं कह सकता था कि अभी अभी उन दोनों बच्चों ने अपनी ढाई साल पहले मरी बुआ को जिंदा देखा है। उन दोनों की जगह पर अगर कोई नॉर्मल बच्चे होते तो अभी तक भूत भूत कहकर चिल्लाकर बेहोश हो चुके होते, पर ये द ग्रेट राठौड़ ब्रदर्स थे जो इतनी सी उम्र में ही काफी ज्यादा समझदार हो चुके थे। सभी लोग इस वक्त हॉस्पिटल के इमरजेंसी वार्ड के बाहर खड़े थे। आर्यन टेंशन के चक्कर में हॉस्पिटल के वार्ड के बाहर घबराकर चक्कर पर चक्कर लगाया जा रहा था, पर अरमान और आहिल शांत एक बेंच पर बैठे हुए थे। उन्हें देखकर लग ही नहीं रहा था कि जैसे उन दोनों को कोई चिंता हो, पर असल में दोनों के दिल में उथल पुथल मची हुई थी, पर वह दोनों ही अपने इमोशन को अच्छे से कंट्रोल करना चाहते थे। अरमान एक तक इमरजेंसी लाइट को देख रहा था और आहिल अरमान के फेस को। अरमान के दोनों हाथ इस वक्त उसके थाइस पर थे और अरमान के हाथों के ऊपर आहिल के हाथ थे। आहिल अच्छे से जानता था कि अरमान भैरवी से इमोशनली कितना कनेक्टेड है, क्योंकि जब भैरवी लंदन से इंडिया वापस आई थी उस वक्त अरमान आहिल से भी बात नहीं करता था, पर जैसे तैसे भैरवी ने अरमान को ठीक करने के लिए अपनी शैतानियां करनी शुरू। भैरवी के शैतानियां से चिढ़कर अरमान सबसे बातें करने लगा और आहिल जो शुरू से ही अरमान के साथ थोड़ी बहुत बातें करता था उसकी और अरमान की बॉन्डिंग और भी ज्यादा अच्छी होने लगी।
आखिर वह दोनों एक ही उम्र के थे और जो बात हम किसी बड़े इंसान से नहीं कह सकते, वह बात हम अपने हम उम्र दोस्त या फिर भाई बहन के साथ अच्छे से कह सकते हैं। इसी वजह से शायद अरमान और आहिल की बॉन्डिंग स्ट्रांग होती चली आई। भले ही अरमान ज़्यादा बातें ना करता हो, पर फिर भी वह अपनी बहुत सारी बातें आहिल के साथ शेयर करता था और आहिल इसी बात से खुश था। करीब एक घंटे के बाद इमरजेंसी रूम का डोर ओपन हुआ और डॉक्टर सुधीर, जिन्होंने पहले भी भैरवी का इलाज किया था, वह बाहर आए। जब उन्होंने भैरवी को अपने सामने पूरे ढाई साल बाद जिंदा देखा था, क्योंकि इससे पहले डॉक्टर सुधीर नहीं भैरवी के डेट घोषित किया था, उनकी हैरानी का कोई ठिकाना ही नहीं था, पर फिर भी उन्होंने पहले भैरवी की हेल्थ को प्रायोरिटी देते हुए उसका इलाज करना सही समझा। बाद में उन्होंने सबसे पूछने के बारे में सोचा। जैसे ही डॉक्टर सुधीर बाहर आए, अरमान अपनी जगह से एकदम कामली खड़ा हुआ। उसे देखकर लग ही नहीं रहा था कि जैसे उसे किसी की चिंता हो। अरमान शांति से चलकर डॉक्टर सुधीर के सामने खड़ा हो गया। आर्यन पहले से ही डॉक्टर सुधीर के सामने पैनिक करते हुए पूछ रहा था कि भैरवी कैसी है। डॉक्टर सुधीर ने अपने ग्लव्स को उतारा और आर्यन और अरमान की तरफ देखते हुए गंभीर लहजे में कहा, उनकी कंडीशन कुछ ठीक नहीं है। उनके कुछ टेस्ट रिपोर्ट्स आने में अभी बाकी है, पर जो टेस्ट रिपोर्ट हमें जल्दी मिल गई उसके हिसाब से पिछले दो या ढाई सालों से उन्हें दिल्ली मेंटली अनस्टेबल होने का ड्रग दिया जा रहा है, जिससे वह पूरी तरह से मेंटली अनस्टेबल हो चुकी है। इनफैक्ट वह शायद किसी को पहचान भी ना पाए। डॉक्टर की बात सुनकर कि भैरवी को पिछले दो या ढाई बजे सालों से मेंटली अनस्टेबल यानी कि पागल करने के लिए ड्रग्स दिया जा रहा है, आर्यन और अरमान की मुट्ठी गुस्से से कस गई। डॉक्टर ने अपनी बात कंटिन्यू करते हुए कहा, और जैसे कि मैंने कहा, उन्हें ये ड्रग काफ़ी लंबे टाइम से दिया जा रहा है और कोई नॉर्मल इंसान इस ड्रग का सेवन अगर एक साल तक भी करे तो उसे ठीक करना बहुत मुश्किल हो जाता है और मेरे हिसाब से पिछले कुछ दिनों से इनका डोज शायद बढ़ा दिया गया है, जिस वजह से इनके माइंड ने रिस्पांस देना बंद कर दिया है। डॉक्टर की बात सुनकर आर्यन ने अपनी लड़खड़ाते जबान में डॉक्टर से कहा, आपकी कहने का क्या मतलब है डॉक्टर? आर्यन की बात सुनकर डॉक्टर ने एक गहरी सांस ली और कहा, मैं ये कहना चाहता हूँ मिस्टर मल्होत्रा की पेशेंट की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल है। मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे पिछले एक हफ्ते या फिर दस।
दिनों से इन्हें मेंटली अनस्टेबल होने के ट्रक का हाइड्रोस दिया जा रहा है, जिस वजह से उनके ब्रेन ने पूरी तरह से काम करना बंद कर दिया है। अगर शायद आज आप उन्हें यहाँ ना लेकर आते तो हमें नहीं लगता कि उनके बचने का बिल्कुल भी चांस था, और अब आप जब उन्हें यहाँ लेकर आए हैं तब भी हम उन्हें बचाने के लिए काफ़ी ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि किसी भी इंसान का माइंड ही अगर रिस्पांस देना बंद कर दे तो हम कुछ भी नहीं कर सकते, पर फिर भी अगर उन्हें सुबह तक होश नहीं आया तो वह कोमा में जा सकती है। डॉक्टर की बात सुनकर आर्यन ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, what do you mean doctor, मुझे मेरी जान बिल्कुल ठीक चाहिए, चाहे जो कुछ भी क्यों ना हो जाए, आप जितने चाहे उतने पैसे मैं देने के लिए तैयार हूँ, पर आप बस मेरी जान को ठीक कर दीजिए। आर्यन के इस तरह गुस्से से चिल्लाने की वजह से दूसरे परसेंट जो कि आईसीयू में थे उन्हें तकलीफ हो रही थी। डॉक्टर सुधीर ने थोड़े गुस्से में कहा, देखिए मिस्टर आर्यन, मैं आपकी कंडीशन को समझ सकता हूं, पर हम डॉक्टर हैं, कोशिश करना हमारा काम है, पर बाकी सब ऊपर वाले के हाथ में होता है। और रही बात पैसे की, तो आपको क्या लगता है मैं पैसे के लिए ये सब करता हूँ? अगर आपको पता ना हो तो मैं ये बात बता देना चाहता हूँ कि मेरा नाम सुधीर ओबरॉय है और मैं ओबरॉय इंडस्ट्रीज के मालिक जनार्दन ओबरॉय इकलौता पोता हूँ। मैं यहाँ पर पैसे के लिए नहीं, लोगों की जान बचाने के लिए काम करता हूँ और जितना मेरे हाथ में है मैं इतनी कोशिश करूँगा, बाकी सब भगवान की मर्जी। बस आप भगवान से दुआ कीजिए कि उन्हें सुबह तक होश आ जाए। इतना कहकर डॉक्टर वहाँ से चले गए। डॉक्टर के जाने के बाद आर्यन बेसुध होकर एक बेंच पर बैठ गया। आर्यन की ऐसी हालत देखकर अरमान और आहिल भी आर्यन के पास बैठकर किसी ने किसी से कुछ नहीं कहा। आर्यन एक तक भैरवी के वार्ड की तरफ देखते हुए अरमान से कह रहा था, क्या सच में हमसे गलती हो गई अरमान? अगर हमें पहले ही भैरवी के बारे में पता चल गया होता तो आज शायद हमारी भैरवी इस हालत में नहीं होती। आर्यन की बात पर अरमान ने कहा, सबसे बड़ी गलती हमसे ये हुई थी कि हमने बुआ की बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए ले जाने दिया था, क्योंकि वहां से ही सब कुछ बदल गया था। आर्यन ने हैरान नजरों से अरमान की तरफ देखा और कहा, का तुम्हें पता है कि उन लोगों ने भैरवी को कैसे कैद करके रखा था? अरमान ने आर्यन की तरफ देखा और एक कोल्ड लुक के साथ कहा, मैंने पता लगा लिया है। उसके बाद अरमान ने आर्यन से सब कुछ कह दिया जो उसे पता चला था। ये सब सुनने के बाद आर्यन के तो होश ही उड़ गए। आर्यन ने अरमान से कहा, क्या तुम सच कह रहे हो अरमान? अरमान ने अपना सर सिर्फ हाँ में हिला दिया। वही अरमान की बात सुनकर आहिल को ज़्यादा हैरानी नहीं हुई, क्योंकि आहिल को भी यह सब अरमान के साथ ही पता चल गया था। अरमान ने आर्यन को क्या बताया था वह तो आपको जानने के लिए थोड़े एपिसोड्स का वेट करना पड़ेगा। दो तीन एपिसोड बाद मैं आप सबको बता दूंगी।
ऐसे ही उन तीनों की सुबह बेंच पर बैठे बैठे ही कट गई क्योंकि डॉक्टर ने किसी को भी भैरवी को देखने के लिए मना किया था क्योंकि उसे इन्फेक्शन का खतरा हो सकता था। अगली सुबह सबकी आंखों में एक गहरी निराशा छा गई क्योंकि वह भैरवी को होश नहीं आया था और भैरवी कोमा में जा चुकी थी। डॉक्टर ने कह दिया था कि उसके कोमा से बाहर आने के चांसेस बहुत कम है। चार साल बाद राठौड़ मेंशन में दो चौदह साल के लड़के एक रूम में कुछ इम्पोर्टेंट डिस्कस कर रहे थे। वो दोनों दिखने में इतने ज़्यादा हैंडसम थे कि अगर कोई भी लड़की उन्हें देख ले तो देखती ही रह जाओ। उनमें से एक लड़का तो इतना ज़्यादा हॉट था कि उसकी सीनियर्स लड़कियां भी उस पर फिदा थी। उस लड़के ने अपनी सीरियस तो उनमें दूसरे लड़के से कहा, आहिल, दिल्ली वाले प्रोजेक्ट की फाइल मुझे जल्दी से दो। आहिल ने अपना हाथ साइड में घुमा कर देखा, उसे वहां पर फाइल दिखाई नहीं दी। दूसरा लड़का जो कि अरमान था, उसने जवाब अपनी नज़र घुमाकर आहिल की तरफ देखा तो उसे आहिल के पेज पर थोड़ी इरिटेशन दिखाई दी। उसने साइड में देखा तो फाइल नहीं थी। ये देखकर दोनों एक साथ गुस्से से चिल्लाए, एंजल कपकेक। तो आखिर क्या क्या बदला है इन चार सालों में, जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ। गाइज में इस चार सालों में क्या हुआ आप सब लोगों को शॉर्ट में बताऊंगी और आप सब चिंता मत कीजिए, भैरवी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी क्योंकि हमें उसके साथ भी बहुत अच्छे अच्छे मोमेंट्स अरमान के देखने को मिलेंगे और आप लोगों को बुआ और भांजे की बॉन्डिंग भी देखने को मिलेगी। पर सबसे ज़्यादा कुछ देखने को मिलेगा तो आपको जनार्दन जी वर्सेस अरमान का टशन। प्लीज़ चैनल को subscribe, Android like, comment, share जरूर।